जब दाल सब्जी खाने का मन ना हो तब आप इस चटपटी चटनी को बनाइएगा, झटपट बनेगी और खाने में इतनी टेस्टी लगेगी कि आपको दाल सब्जी की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो इसके लिए हमने यहाँ पर दो प्याज को ऐसे बारीक काट लिया है, आधा नींबू लिया है, दो टमाटर को बारीक चॉप किया है। यहाँ पर तीन से चार हरी मिर्च को हमने ऐसे चॉप कर लिया है। ये दो लहसुन की कलियाँ हैं और आधा इंच अदरक का टुकड़ा था जिसे हमने छील करके छोटे पीसेज में कट कर लिया है। तो चलिए फिर अब चटनी बनाते हैं। तो इन्हें हम सबसे पहले साइड में रख देंगे और यहाँ पर हमने लिया है एक इमाम दस्ता या मोटार पिस्टल, खलबट्टा, आप जो भी बोलते हो। सबसे पहले हम इसमें अदरक और लहसुन को डालेंगे और इसे हल्का सा कूट लेंगे। ये देखिए, इसे अच्छे से कूटना ज़रूरी है, इसलिए इसे पहले ही डाल के कूट लेना है। तो ये देखिए, हमने इसे अच्छे से कूट लिया है। अब हम इसमें ये कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे और इसको भी क्रश कर लेंगे, यानी कि कूट लेंगे। तो इनका जो जूस निकल के आएगा, इससे चटनी में बहुत अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आएगा। तो इसे अच्छे से कूट लीजिएगा। और अब हम इसमें डाल देंगे अपनी ये प्याज, और प्याज को भी इसी तरह से हम कूटेंगे, बट इसी के साथ साथ हम टमाटर भी ऐड कर देंगे। अगर आपके पास ये बड़ा नहीं है तो आप किसी भी बर्तन में डाल करके भी इसे पोटैटो मैसर से या फिर इस तरह से किसी भारी चीज़ से क्रश कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से हल्के हल्के से इसे कूट लेंगे। तो टमाटर, प्याज, मिर्ची, अदरक सारी चीज़ों का जब जूस निकल के आएगा ना, तो इस चटनी का जो टेस्ट है वो अलग ही लेवल का होगा, बहुत ही बढ़िया टेस्ट होगा। तो ये देखिए, बस इसे बहुत ज़्यादा पीसना नहीं है, बस कूट लेना है ताकि इसके जूस अच्छे से रिलीज हो सके। तो ये देखिए, हमने यहाँ पर चटनी को अच्छे से कूट के रेडी कर लिया है। हमारी जो चटनी है वो अच्छे से कूट चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे आधा नींबू का रस। जी हाँ दोस्तों, ये भी ज़रूरी है। और इसमें जाएगा नमक स्वाद के अनुसार, और यहाँ पर एक चम्मच जाएगा चाट मसाला पाउडर, और आधा चम्मच हमने इसमें भुना जीरा पाउडर डाला है। काफ़ी सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और एक बार हम फिर से इसे हल्का सा कूट लेंगे ताकि जो धनिया पत्ती का फ्लेवर है वो भी चटनी में बढ़िया से आ जाए। तो ये देखिए, हल्का सा कूट लेना है। इस चटनी को आपको मिक्सी में नहीं बनाना है, इसी तरह से कूट करके ही बनाना है। ये लीजिए, हमारी जो मज़ेदार सी चटनी है वो बन कर के बिल्कुल तैयार हो गई है। और चाहें तो आप इसे चम्मच से थोड़ा अलट पलट दें ताकि ये अच्छे से क्रश हो सके। और अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच पाउडर चीनी। ये टोटली ऑप्शनल है, बट अगर आप डालेंगे तो ये सारे तीखेपन और जो भी मसाले डाले हैं उनके टेस्ट को बैलेंस करेगी और बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो मैंने इसमें आधी छोटी चम्मच डाला है। अगर आप मीठा नहीं पसंद करते हैं तो आप इसे ना डालिएगा।
ये लीजिए, हमारी मज़ेदार सी चटनी बनके तैयार है। आप देख सकते हैं सारी चीज़ों का जूस कितने अच्छे से निकल के आया है। तो इसे हम ऐसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। कभी-कभी क्या होता है कि हमें दाल सब्जी खाने का मन नहीं होता है, तब आप इस तरह से इस चटनी को बनाइएगा। इसे पराठे के साथ खाइएगा या रोटी के साथ या दाल चावल के साथ, बहुत ही मज़ेदार चटनी लगेगी। तो चटनी की रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। रेसिपी कैसी लगी फीडबैक में भी ज़रूर बताइएगा।